हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। अब आप लोग जानते हैं दोस्तों iPhone 12 सीरीज जो अभी आने ही वाली है, आप में से बहुत लोग पुराने आईफोन्स बेचेंगे और नए आईफोन्स के लिए जाएंगे। तो ये चीज़ करते वक्त आपसे गलती ना हो, इसके लिए आज का हमारा वीडियो है। इसमें मैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर बताऊंगा आपको कि किन बातों का आपको ख्याल रखना है अपना iPhone जो पुराना वाला है उसको बेचने से पहले। बहुत लोग अभी टेन are के लिए जा रहे हैं, इलेवन के लिए जा रहे हैं, ट्वेल्व सीरीज आने वाली है उसके लिए जाएंगे। तो इन बातों का अगर आप ख्याल नहीं रखेंगे तो आपसे एक बड़ी मिस्टेक हो सकती है और ये मिस्टेक को अवॉइड करना है हमको कंप्लीटली, ताकि आपका जो ये माइग्रेशन है पुराने iPhone से नए iPhone पे, ये आपके लिए भी स्मूथ हो और जिसको आप अपना फ़ोन बेचते हो उसके लिए भी स्मूथ हो और आपका कोई भी डेटा जो है वो आपके iPhone में से कोई और ना निकाल पाए। सेफली सिक्योरली अपने iPhone को आप किस तरीके से बेच सकते हो, उसके लिए क्या स्टेप्स ले सकते हो, उसके लिए आज का हमारा वीडियो है। अगर आपके पास कंप्यूटर है, कंप्यूटर नहीं है, दोनों ही केसेस में आप क्या कर सकते हो, ये कंप्लीटली मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। तो वीडियो को जो है स्किप के बिना पूरा देखिए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं LetyShops के बारे में। दोस्तों 1 September से फ्लिपकार्ट का Flipkart Days Sale होने वाला है, तो अगर आप कुछ भी खरीदना चाह रहे हो फ्लिपकार्ट से तो आपको डेफिनेटली LetyShops के जरिए से जाके फ्लिपकार्ट पे शॉपिंग करनी चाहिए। अगर आप एक छोटा ईयरफोन लेते हो या एप्पल का मैकबुक प्रो, आपको हर बार जो है शॉपिंग करने पे LetyShops के जरिए से मिलता है एक्स्ट्रा Cashback. LetyShops एक Cashback देने वाला एप्लीकेशन है जिनका टाइप है 2000 से ज्यादा स्टोर्स के साथ। तो हर बार आप किसी भी स्टोर पर जाके शॉपिंग करेंगे तो आपको Cashback मिलता है। फाइव हंड्रेड रुपीज़ का Cashback मिलता है अगर आप कोई भी बड़े इलेक्ट्रॉनिक्स खरीदते हो फ्लिपकार्ट से। इस एप्लीकेशन का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां से जाके इसको डाउनलोड एंड इंस्टॉल कर लीजिए। अपने फोन पे ईमेल आईडी और पासवर्ड के जरिए से साइन अप कर लीजिए। यहाँ पे कोई भी स्टोर सेलेक्ट कर लीजिए, जैसे फ्लिपकार्ट, गो टू स्टोर पे क्लिक कीजिए, आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे फ्लिपकार्ट पे। रेगुलर शॉपिंग कीजिए जैसे आप हमेशा करते हो। Cashback जो होगा आपके LetyShops के my account section में आपको दिखाई देगा, जिसको आप विड्रॉ कर सकते हो यूपीआई या पेटीएम के जरिए से। अगर आप लैपटॉप के जरिए से शॉपिंग करते हो तो इनका जो Chrome Extension है उसको इंस्टॉल करना ना भूले। सारे लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगे। ऑलराइट गाइस, तो iPhone को अपने बेचने से पहले आप सबसे पहला जो काम करेंगे वो ये है कि आपको जाना पड़ेगा सेटिंग्स के अंदर। सेटिंग में आपको जाना है जनरल में और जनरल में जाना है सॉफ्टवेयर अपडेट में। आपको ये चीज़ मेक श्योर करनी है कि आपका जो iPhone है, जो पुराना iPhone है जिसको आप बेचना चाह रहे हो, वो लेटेस्ट iOS के ऊपर अपडेटेड है। ये चीज़ जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कभी-कभी जो है पुराने iOS version पे आप रहेंगे, उसका बैकअप वगैरह आप बनाएंगे तो उसके बाद नए iOS version पे जाने के टाइम पे कभी कोई मुश्किल पेश आ सकती है। इसलिए जो भी उस टाइम पे लेटेस्ट iOS version होगा आपके iPhone पे, चाहे वो iOS 12 का कोई वर्जन हो, 13 हो, 14 हो, जब कभी आप इस वीडियो को देख रहे हो, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। Just make sure that your iPhone is updated to its latest version. अब अगली सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको करनी है कि अपने पीसी या मैकबुक के साथ अपने iPhone को एक डेटा केबल के जरिए कनेक्ट कीजिए और iTunes software जो है वो डाउनलोड कर लीजिए। iTunes में जब आप कनेक्ट करेंगे या मैक के फाइंडर में ओपन करेंगे तो इस तरीके का आपको इंटरफेस नजर आएगा। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन है, क्या आपको बैकअप iCloud पे बनाना है या फिर इस पीसी या मैक पे बनाना है। तो आपको सेकंड ऑप्शन जो है वो चूज करना है, backup the data of your iPhone to this Mac. और यहाँ पे आपको एनक्रिप्टेड बैकअप पे क्लिक करना है। यहाँ पे एक पासवर्ड सेट करना है जिसको आपको भूलना नहीं है, ठीक है। इस पासवर्ड को एकदम प्रॉपरली याद रखिए। सेट पासवर्ड पे क्लिक कीजिए, आपका बैकअप जो है अब सेफ हो जाएगा।
और उसके बाद जब आप एनक्रिप्टेड बैकअप का जो पासवर्ड है वो बना लेते हैं, सेट बैकअप पासवर्ड पे क्लिक कर लेते हैं, उसके बाद आपको बैकअप नाउ पे क्लिक करना है और आपके फ़ोन का पूरा डेटा जो है आपके पीसी या मैक पे बैकअप हो जाएगा। और ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि ये चीज़ हमको आगे जाके काम आएगी जब हम नया फ़ोन लेंगे उसमें ये बैकअप को रिस्टोर करने में। अब आ जाते हैं दोस्तों तीसरी चीज़ पे। तीसरी चीज़ आपको क्या करनी है, आपको जाना है आपके iPhone के सेटिंग्स में। सेटिंग्स के अंदर आपको अपने एप्पल आईडी पे यहाँ पे टैप करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जाना है iCloud के अंदर। iCloud में जब आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको नजर आएगा आपका iCloud स्टोरेज। अब इसके अंदर कौन सी चीज़ें जो है सबसे इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता देता हूँ, जिसका आपको iCloud बैकअप बना के रखना है। ये एक सेकेंडरी बैकअप के तौर पे हम लोग रखेंगे यहाँ पे, ये हमारा प्राइमरी बैकअप नहीं है। हमारा प्राइमरी बैकअप वो है जो मैंने आपको बताया, जिस तरीके से आप फाइंडर में आईट्यून्स में कर सकते हो। यहाँ पे ये चीज़ें हम इसलिए बैकअप करें ताकि आप जब नए फ़ोन में साइन इन करते हो तो एटलीस्ट आपकी जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो आपको वहाँ पर मिल जाए। तो यहाँ पर आपको मेक श्योर करना है कि आपके कॉन्टैक्ट्स, आपके मैसेजेस, ये दो चीज़ जो है आपके iCloud के ऊपर बैकअप हो। और तीसरी चीज़ जो आपकी iCloud पे बैकअप होनी चाहिए वो है आपका व्हाट्सएप। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे सारे एप्लीकेशंस का iCloud बंद है, सिर्फ व्हाट्सएप का चल रहा है, ताकि मेरे जो व्हाट्सएप के चैट है, अब इंडिया के अंदर तो हम लोग व्हाट्सएप ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो उसका चैट जो है वो सेफ रहे हमारा। और एक चीज़ हमारी जो है सेफ रहनी चाहिए वो है हमारा की चेन। बाकी सारी चीज़ें जो है हमारे कंप्यूटर में बैकअप होती है, ये भी कंप्यूटर में बैकअप हो जाती है, लेकिन इसको हम लोग रखना चाह रहे हैं ताकि जब नए iPhone में साइन इन करे तो ये चीज़ वहाँ पे मौजूद हो। फिर से बताता हूँ, कॉन्टैक्ट्स, आपके मैसेजेस, आपका जो की चेन है जिसमें आपके सारे पासवर्ड स्टोर्ड है, और उसके बाद आपका जो व्हाट्सएप है वो सारी चीज़ें ऑन होनी चाहिए, बाकी चीज़ें ऑफ रखेंगे चलेगा। आपका जो iCloud है उसमें आपको एक बैकअप बना लेना है। iCloud बैकअप बनाना है उसके लिए आपको यहाँ पे iCloud बैकअप नज़र आ रहा है, इस पर टैप कर लीजिए और यहाँ से इसको ऑन करेंगे तो एक मैनुअल iCloud बैकअप आपका तैयार हो जाएगा। अब यहाँ पे जो अगली चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों, ये भी जो चीज़ है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके लिए मैं अपना दूसरा फ़ोन इस्तेमाल करता हूँ क्योंकि मेरी एप्पल वॉच जो है इसके साथ पेयर्ड है। आपकी कोई भी एप्पल वॉच आपके iPhone के साथ पेयर्ड होगी तो उसको अनपेयर करना जो है ये भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि इस फ़ोन के साथ वो एप्पल वॉच पेयर्ड रह जाएगी, इस फ़ोन को आप बेच देंगे फिर आपको जो है मुश्किल पेश आ सकती है। इसके लिए आपको क्या करना है, आपके फ़ोन के वॉच एप्लीकेशन के अंदर चले जाना है और यहाँ पे आपके जो ऑल वॉचेस है इस पर टैप कर लीजिए। अलग अलग जो वॉच ओएस आएगा या अलग अलग जो iOS आएगा उसके मुताबिक थोड़ा बहुत उन्नीस बीस रहेगा। यहाँ पे आपको नज़र आ रही है मेरी एप्पल वॉच, तो इसमें जो आगे आई बटन है उस पर मैं एक बार टैप कर लेता हूँ। यहाँ पे टैप करने के बाद आपको यहाँ पे रेड में नज़र आ रहा है अनपेयर एप्पल वॉच, तो अनपेयर एप्पल वॉच पे आप टैप करेंगे, अपनी एप्पल वॉच को अपने iPhone से अनपेयर कर देंगे और उन दोनों का जो रिलेशन है उसको ख़त्म कर देंगे ताकि आगे आपको मुश्किल ना आए। अब आ जाते हैं दोस्तों अगली चीज़ के ऊपर जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टेप है, ना सिर्फ आपके लिए बल्कि जिसको आप फ़ोन बेच रहे हो उसके लिए भी, क्योंकि उसको भी आपको ट्रबल में नहीं डालना है। आपको फाइंड माई जो है इसको ऑफ कर देना है। पुराने iOS वर्जन में इसको फाइंड माई iPhone कहा जाता था, अभी उसका नाम फाइंड माई है। उसके लिए आपको जाना पड़ेगा सेटिंग में, फिर से अपने एप्पल आईडी पे टैप कर देना है, नीचे आपको चले जाना है और यहाँ पे आपको नजर आएगा फाइंड माई, इस पे टैप कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पे फाइंड माई iPhone आपको ऑन नजर आएगा तो इस पे अगेन टैप कर लीजिए और यहाँ से आपको जो है फाइंड माई iPhone ऑफ कर देना है। इसके बाद आपको ये अपने एप्पल आईडी का पासवर्ड पूछेगा जिसको आपको एंटर करना है, टर्न ऑफ पे टैप करना है और आपका फाइंड माई iPhone जो है वो यहाँ से ऑफ हो जाएगा। अगर ये आप नहीं करते हो तो कभी-कभी क्या होता है, आपने रीसेट करके फ़ोन बेच दिया, फिर भी वहाँ पे आपका activation lock आ जाएगा जब वो बंदा उसको इस्तेमाल करेगा और वो जो है ट्रबल में आ सकता है। तो हमको किसी को भी जिसको फ़ोन बेचना है उसको ट्रबल में नहीं डालना है। अब आ जाते हैं दोस्तों आखिरी स्टेप के ऊपर। जो आखिरी स्टेप है ये सबसे इंपॉर्टेंट है। आपको कोई भी चीज़ जो है मैन्युअली डिलीट नहीं करना है, ना आपके एसएमएस को मैन्युअली डिलीट करना है, ना फोटोज़ को, ना कॉल लॉग को, कोई चीज़ डिलीट नहीं करेंगे आप। आप जो मैं बता रहा हूँ वो चीज़ सीधा कर देंगे, जाएंगे सेटिंग्स के अंदर, सेटिंग में जाएंगे जनरल में, जनरल में जाएंगे सबसे नीचे यहाँ पे आपको नजर आएगा रीसेट। रीसेट में आपको मल्टीपल ऑप्शन नजर आएंगे। यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर टू सिलेक्ट करना है जो कि है reset all content and settings. इस पे टैप कर लीजिए। इस पे टैप करने के बाद आपको यहाँ पे नजर आएगा इरेज नाउ। देखिए यहाँ पे कुछ जो है बैकअप मेरा iCloud का बना नहीं है इसलिए बता रहा है, लेकिन इरेज नाउ पे आपको टैप कर लेना है। इरेज नाउ पे टैप करने के बाद फिर से पूछेगा आपको इरेज करने के लिए, आपका पासकोड एंटर करना है और आपका फ़ोन जो है इरेज कर देना है कंप्लीटली, जहाँ पे आपका फ़ोन कंप्लीटली इरेज हो जाएगा, रीबूट हो जाएगा और बिल्कुल नए फ़ोन जैसा हो जाएगा। उसमें आपका ना कोई डेटा रहेगा, ना कोई मैसेज रहेगा, ना कोई कॉल लॉग रहेगा, ना कोई फोटो, ना कोई इमेज रहेगी। तो दोस्तों ये थे सारे स्टेप्स और स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर जिसकी मदद से आप अपने पुराने iPhone को बेच सकते हैं सेफली एंड सिक्योरली, और आपको कोई भी डर नहीं रहेगा कि आपका कोई फोटोज़, वीडियोज़, पुराने मैसेजेस या कोई भी इंपॉर्टेंट या सेंसिटिव डेटा चुरा ले, या फिर आपको ये भी श्योर हो जाएगा कि ना आपको ना किसी और को, खरीदार को आपकी वजह से कोई भी मुश्किल पेश आए। तो हैसल फ्री selling एक्सपीरियंस के लिए ये वीडियो जो है एक स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर है। वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि अगर आपके पास कंप्यूटर नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं। अगर आपके पास कंप्यूटर नहीं है तो आप बोरो कर सकते हैं अपने फ्रेंड का कंप्यूटर, उसमें भी आप बैकअप बना सकते हैं, क्योंकि जो आपका बैकअप आप बना रहे हो, जो मैंने स्टेप बताया आपको, वो एक एनक्रिप्टेड बैकअप है, यानी कि आप सेफली सिक्योरली बैकअप बनाएंगे और आपका फ्रेंड जो है उसको डिक्रिप्ट नहीं कर पाएगा, उसमें से कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं निकाल पाएगा, क्योंकि पासवर्ड आपका उसमें लगा हुआ है, तो वो भी सेफ है। तीसरा तरीका ये है कि आप अपने फ़ोन को नया फ़ोन लेने के बाद बेचें, पहले नहीं बेचें। अगर आप कोई चीज़ नहीं कर सकते हो और पुराने फ़ोन का कंप्लीट डेटा आपको नए फ़ोन में चाहिए तो आपको क्या करना है, पुराने फ़ोन को नए फ़ोन को साथ-साथ रखना है जब नया फ़ोन सेटअप करते हैं, और उस टाइम पे आपके पुराने फ़ोन का सारा डेटा आपके नए फ़ोन में चला जाएगा। अगर आप जानना चाहते हैं कैसे, तो मैंने एक और वीडियो बनाया उसके बाद डेडिकेटेड, क्योंकि वो एक अलग टॉपिक है, तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और पहले कॉमेंट में पिन करके रख दूंगा, वहां से जाके जो है आप उस वीडियो को चेकआउट कर लीजिए। और एंड में जो आता है वीडियो के एंड स्क्रीन, उसके ऊपर भी वो वीडियो का आपको लिंक मिल जाएगा, तो वीडियो को चेकआउट जरूर कीजिए, आपको सारी बातें क्लियरली समझ में आ जाएगी कि अगर आपको पुराना फ़ोन नहीं बेचना है इमीडिएटली, यानी कि नया फ़ोन लेने से पहले, तो आप किस तरीके से अपना डेटा ट्रांसफर कर सकते हो, वो भी विदाउट पीसी। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद आएगा तो उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.